ये 2009 की बात है और Chandrayaan 1 ने पानी डिस्कवर किया, पर एक ऑकवर्ड मोमेंट है, इसलिए क्योंकि NASA का M3 instrument जो Chandrayaan 1 के ऊपर था उसने भी पानी डिस्कवर किया और अपना इंस्ट्रूमेंट CHACE जो भी Chandrayaan 1 के ऊपर था उसने भी पानी डिस्कवर किया। अभी आती कहानी किसको क्रेडिट मिलेगा। इवेंचुअली NASA के M3 को क्रेडिट मिला। तीन बड़े allegations या क्वेश्चंस लेवल किए गए हमारे इंस्ट्रूमेंट के ऊपर, जिसमें से तीसरा वाला बहुत ज्यादा पेनफुल है। CHACE के ऊपर काम किए हुए एक साइंटिस्ट डॉक्टर सैयद मकबूल अहमद या एस एम अहमद, जो इस इंस्ट्रूमेंट पे काम कर चुके हैं, उनको मैंने इंटरव्यू किया, इस वीडियो में होंगे वो समझने के लिए सिचुएशन। ये स्टोरी थोड़ी सैड और फ्रस्ट्रेशन में एंड होगी। चलिए जानते हैं कहानी CHACE की। सबसे पहले बेस लाइनिंग करते हैं, मुझे आपका बेस लाइन सेट करना है ये थोड़ा आगे बढ़ने से पहले। Chandrayaan 1 के ऊपर काफी सारे देशों के एक्सपेरिमेंट्स थे, उसमें से एक था मून मिनरलॉजी मैपर या M3। M3 एक इमेजिंग स्पेक्ट्रोमीटर था जिसने मून को ऑब्जर्व, ऑब्जर्व किया विजिबल टू नियर इंफ्रारेड में। उसने ऑब्जर्व किया water related absorption polar regions में, जिसने वन ऑफ द रीजंस था जिसकी वजह से कंफर्म हुआ कि पानी है चांद के ऊपर, सरफेस के ऊपर। अभी आते हैं हमारे इंस्ट्रूमेंट के ऊपर जो है CHACE, यानी चंद्राज ऑल्टीट्यूडिनल कंपोजिशन एक्सप्लोरर। अगर आपने मेरा last video moon impact probe के ऊपर नहीं देखा है, मैं एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। Chandrayaan 1 के ऊपर एक इंस्ट्रूमेंट था कॉल्ड मून इंपैक्ट प्रोब या मीप, जिसे सेपरेट किया गया और फिर ड्रॉप किया गया चांद के साउथ पोल के ऊपर। जैसे, जैसे वो नीचे जा रहा था उसने इमेजेस कलेक्ट किए, फिर वो क्रैश हुआ साउथ पोल पे। उसके वजह से वो वर्ल्ड का फर्स्ट ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट बना चांद के साउथ पोल पे पहुंचने के लिए। मीप के ऊपर तीन इंस्ट्रूमेंट्स थे, एक कैमरा, रेडार और एक जो हमारा है CHACE। अगर आपको कैमरा वगैरह देखना है तो ये जो बॉटम लेफ्ट में, अ, नंबर है वो आप डिस्क्रिप्शन में मैच कर लो और वो वीडियो में जा सकते हो आप। ये सोर्सेज है मेरे। CHACE एक mass spectrometer है। अब मुझे पता है कुछ लोग ये सुन के ही ओवरवेलम होंगे और क्विट करेंगे, वैसा नहीं है, बहुत सिंपल है। इमेजिन करो एक ट्यूब जिसमें आप पार्टिकल्स भेजो, बहुत सारा गैस भेजो, फिर वो ट्यूब आपको बोलेगा कि इस गैस जो आपने मेरे को भेजा उसमें से 75% नाइट्रोजन है, 15% जो है वो ऑक्सीजन है और कुछ 10% कार्बन है। जो आपका कार पोल्यूशन जो आप चेक करते हो वो भी एक mass spectrometer ही इस्तेमाल करता है जानने के लिए कि कौन से कौन से पार्टिकल्स है, क्या क्या लेवल्स ऑफ सर्टेन गैसेस है। अगर इस सिंपल, सिंपल एक्सप्लेनेशन से लेके मैं थोड़ा एक लेवल डीप जाऊं तो CHACE जो है वो एक है क्वाड्रुपल mass spectrometer जो न्यूट्रल पार्टिकल्स डिटेक्ट कर सकता है। काफी कूल साउंड करता है, कूल है भी। बेसिकली अगर मैं, अ, लूं बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन तो चार पार्ट्स हुए CHACE के। एक है आयोनाइजर, फिर क्वाड पोल्स है ये जो चार रॉड्स दिख रहे हैं, फिर एक फैराडे कप और एक इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लायर। सिंपल है, आपका जो न्यूट्रल पार्टिकल है वो जैसे अंदर आ रहा है, सपोज हाइड्रोजन ले लेते हैं या ऑक्सीजन ले लेते हैं, तो वो जो आयोनाइजर है वो बहुत सारा इलेक्ट्रॉन शावर करेगा इसके ऊपर। अब ये जब इलेक्ट्रॉन शावर होगा तो उसका एक शायद इलेक्ट्रॉन नॉकआउट हो जाए और उसे चार्ज, वो जो एटम है या जो पार्टिकल है वो चार्ज हो। अभी चार्ज होने के बाद जब वो अंदर आएगा, ये क्वाड पोल्स की खूबसूरती है कि आप इनका एसी डीसी वोल्टेज वेरी करके कंट्रोल कर सकते हो कि कितना वेट का जो पार्टिकल है वो क्रॉस करेगा इस पोल्स को। आप डिसाइड कर सकते हो कि जो वेट यानी एटॉमिक मास यूनिट एएमयू कि इतना, इतने का नीचे रहा तो उसे डिफ्लेक्ट करके साइड में करो, पर उसका मास ज्यादा रहा तो वो स्ट्रेट चला जाएगा।
इसलिए इसे mass spectrometer कहा जाता है, राइट, क्योंकि अलग-अलग एटम्स का अलग-अलग वेट है। एक बार डाइपोल क्रॉस हुआ फिर वो गिरेगा फैराडे कप के ऊपर और वहां पे बेसिकली चार्जेस कलेक्ट होंगे, आपके चार्जेस पर सेकेंड जो है वो फाइनली करंट में, अ, हो जाएगा और वो जो इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लायर है वो आपका मल्टीप्लाई करेगा सिग्नल। अगर आप ये वीडियो अब तक एंजॉय कर रहे हो तो कंसिडर करो सब्सक्राइब करना, आपकी ज्ञान की अगर भी कम होगी। तो ये काफी कूल है CHACE। तो जब 2008 में CHACE को ड्रॉप किया गया चांद के ऊपर, काफी सारे पार्टिकल सेंटर किए CHACE को और ये रिजल्ट था। उन्होंने water मॉलिक्यूल्स डिटेक्ट किए जैसे वो नीचे गया। उन्होंने फिर पब्लिश किया इसके ऊपर पेपर 2009 में, ये discovery अनाउंस करते हैं कि उन्हें डायरेक्ट एविडेंस मिला है पानी का, और इससे CHACE जो है वो वर्ल्ड का first in situ water detection किया। इन सिटू मतलब क्या? इन सिटू मतलब वहां जाके करते हो। NASA का M3 जो था वो एक रिमोट सेंसिंग था, राइट, वो ऊपर 100 किलोमीटर ऊपर से रिमोटली सेंस कर रहा था। इन सिटू तब होता है जब आप वहां जाके एक्चुअल चीज को ऑब्जर्व करो। ऐसा नहीं है कि इससे पहले कभी mass spectrometer चांद पे गई नहीं, अपोलो मिशन का mass spectrometer इससे पहले गया है, पर वो सेंसिटिव इनफ नहीं था ऐसे वैक्यूम प्रेशर्स के लिए। CHACE इंजीनियर्ड ही था इतने लो वैक्यूम प्रेशर्स में water डिटेक्ट करने के लिए।
Atmosphere ten raised to 19 particles और आपका मून है ना ten raised to 9 particles.
हम्म।
So ten raised to 10 times less pressure है.
Correct, correct.
That is called ten raised to minus 10 torr. तो लोगों ने जब हमने बोला कि साहब हम ये प्रेशर मेजर करेंगे, about what exactly it is, the signal strength. So the signal strength, when you're talking about 10 raised to 7 particles per cc, would amount to 10 raised to minus 12 amperes.
Hmm.
That is dQ by dt. The, the current, the current is called, uh, number of charges reaching per second.
Okay. Hmm.
That is ampere.
Okay.
1 ampere is d one, uh, this dQ by dt.
Hmm.
The charges, these many charges in what amount of time have come.
Hmm.
Now, so 1 ampere, 1 ampere is these many charges per second is 1 ampere.
Okay.
Now, now for 10 raised to minus, sorry, 10 raised to seven, uh, 8 to 10 raised to 10 particles per cc, the current is very, very, very small. How much small? 10 raised to minus 12 amperes, picoamperes.
Hmm, hmm, hmm.
Now, now we built a mass spectrometer. We, we identified a mass spectrometer that can measure femtoamperes. That is 10 raised to minus 15 amperes.
अभी आते हैं तीन बड़े allegations या रीजंस जो भी है जिसके वजह से CHACE को डिफिकल्टी हुई, CHACE के टीम को इसे रिकॉग्नाइज करने, इसके अचीवमेंट को। सबसे पहले था कैलिब्रेशन। कहा गया कि का-, बहुत टाइम पहले ऑन करके रखना था CHACE को ताकि आप बैकग्राउंड या जो आपका नॉइज फ्लोर है वो कैलकुलेट करे और फिर ड्रॉप करना था। प्रॉब्लम ये था कि ये जो मीप था, मीप अटैच था chandrayaan 1 से फॉर श्योर, बट मीप का पावर इंडिपेंडेंट था, वो मदर स्पेसक्राफ्ट chandrayaan 1 से पावर नहीं ले रहा था, उनका इंटरफेसिंग था ही नहीं, तो उनके पास ये वन शॉट ट्राई ही था जो था, तो इसलिए उन्होंने 20 मिनट्स पहले ऑन किया ड्रॉप करने से पहले अपने इलेक्ट्रॉन आयनाइजर को स्टेबलाइज करने के लिए। And regarding calibration Sayal sir ने ये कहा।
Important. In mass Yes and go and no go is very important.
Correct, correct. Correct, correct, correct.
So, so we do conceal, uh, and there is no way that you can actually carry a, uh, absolute measuring unit for mass spectrometry. Nobody carries a calibration source for mass spectrometry. In a way, yeah.
Okay, okay, okay.
Doesn't matter.
हाँ, सेकंड मेजर इशू जो रेस किया गया वो था आउट गैसिंग का। आउट गैसिंग मतलब सपो-, आप ये इंस्ट्रूमेंट अर्थ पे ही बिल्ड करते हो, राइट? तो हो सकता है कि आप अर्थ के कुछ गैसेस या मॉलिक्यूल्स लेके जो आपके साथ चाँद पे, और अच्छी तरह आउट गैसिंग नहीं हुआ तो वो फिर वही डिटेक्ट करने लगेगा अर्थ के पार्टिकल। जो अगेन चेस टीम ने रिजेक्ट किए, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ है नहीं। एंड सैयद सर का ये भी पॉइंट था कि सिंस वो नीचे जा रहा था मीप, आपका जो फ्रंट पार्ट है चेस का वो सबसे आगे था, तो चांस ही नहीं कि साइड के कुछ मीप की आउट गैसिंग आगे से एंटर करे चेस को। थर्ड पॉइंट जो सबसे डेवेस्टेटिंग पॉइंट था, क्योंकि इसमें एक्चुअल मिस्टेक, मिस्टेक थी चेस की टीम की, और वो था कि जो रिपोर्टेड प्रेशर्स थे चेस के वो बहुत हाई थे, टू विच एक साइंटिस्ट ने कहा कि इस प्रेशर्स पे वो आउट गैस इतना होगा कि ऐसे लगे कि मून को एक कॉमेट ट्रेल है। इस, इसको लेके चेस टीम, अ, श्योर इन्वेस्टिगेट करने गई और फिर इवेंचुअली फिगर आउट की, क्योंकि इस नेचर, इस मिशन का नेचर ही ऐसा है कि वो इतने तेजी से नीचे जा रहा है तो उन्हें रैम करेक्शन करना होगा। रैम करेक्शन मतलब क्या? आपने कभी जेट फाइटर्स को उड़ते देखा है वीडियो में या रियल में, तो उनका जो इंटेक है, आप बेसिकली एयर रैम कर रहे हो इंटेक के अंदर प्रेशर में। होगा क्या, उस इंटेक के अंदर ज्यादा पार्टिकल्स होंगे वर्सेस जस्ट या नॉर्मल प्रेशर आउटसाइड। तो जो प्रेशर रिपोर्ट होगा उस इंटेक के अंदर वो हमेशा ज्यादा होगा कंपेयर टू बाहर का प्रेशर। तो उन्हें इसे अकाउंट करके डेटा को एडजस्ट करना पड़ा, जिसके बाद वो जो डेटा है वो फिट इन हुआ और वो करेक्ट हुआ। उसके लिए उन्होंने कॉरिगेंडम ये जो पेपर पब्लिश किया, इसमें उन्होंने अपोलोजाइज किया और करेक्शन इशू किया। ऑफ कोर्स ये प्रॉब्लम तो क्रिएट करता ही, राइट। मैंने रिसेंटली, uh, isro चेयरमैन एस सोमनाथ के साथ इंटरव्यू किया और मुझे, मैंने उनसे पूछा ये चीज़, मुझे ये रिप्लाई मिला। Who discovered water on the moon, if this is a question, what is ISRO's answer?
Why I should answer that question? I don't think that it deserves any answer at this moment.
Okay.
It, uh, it chandrayaan 1 discovered water on moon. That is the official answer.
Okay. chandrayaan3 के केस में भी उन्होंने एक, अ, कर्टन रेजर रिलीज किया isro ने। उसमें भी अगर आप देखो तो मीप को तो दिखाया है, पर जब वो डेटा दिखाते हैं water का तो M3 का डेटा दिखाते हैं। contrarian views, मुझे इको चेम्बर नहीं बनाना, हमें दूसरे साइड से भी सोचना इंपॉर्टेंट है, ब्लैक एंड व्हाइट इशू नहीं है ये। मेरे पास तीन contrarian views है जिसमें से तीसरा वाला थोड़ा टफ है डाइजेस्ट करने। एक तो ऑफकोर्स गलती हुई थी, ये होनी ही नहीं थी फर्स्ट, ये, अ, गलत प्रेशर वाली, बट वो यूरेका मोमेंट है, आई अंडरस्टैंड, वो रेस काइंड ऑफ थी पहले, अ, अनाउंस करने की results. Longer calibration time second वाला कि हो सकता तो वो इंटरफेसिंग रिंग पावर वाला करना था। थर्ड वन थोड़ा डिफिकल्ट है डाइजेस्ट करने इसलिए क्योंकि ऑल्दो आपने डिटेक्ट पहले किया होगा, आपने पब्लिश लेट किया। ये इशू इसलिए क्योंकि रिसेंटली मैंने वो के जी एफ कोलार गोल्डफील्ड्स के ऊपर एक वीडियो बनाया था, मास मास नहीं, एटमॉस्फेरिक न्यूट्रिनोज discovery के बारे में, जिसमें जो हमारा ग्रुप था इंडियंस का, जो होमी भाभा का ग्रुप था, उन्होंने although neutrinos, atmospheric neutrinos second detect किए वर्सेस अ राइवल ग्रुप जो साउथ अफ्रीका माइंस में थे, पर पब्लिश पहले किया, तो वो जो Credit है एटमॉस्फेरिक न्यूट्रिनोज का वो हमें मिलता है। तो वो सब भी है कॉम्प्लिकेशन, मैटर सिंपल नहीं है, पूरा काफी कॉम्प्लिकेटेड है, मेरे को आपके थॉट्स जानने हैं। बट बट हुआ क्या फिर सैयद सर रिपीटेडली रिक्वेस्ट और ईमेल्स भेजने लगे साइंस जर्नल को, जिसमें ओरिजिनली पब्लिश हुआ था वो NASA का आर्टिकल, कि आप क्रोनोलॉजी कंसिडर कीजिए कि मीप ने पहले ढूंढ, चेस ने पहले ढूंढा, और काफी सारे राइटर्स आए गए और फाइनली उन्होंने एक्सेप्ट किया और ये ई लेटर एक्नॉलेज करते उस discovery के साथ। या आप पढ़ सकते हो बॉटम लेफ्ट में जो नंबर है वो फॉलो करो। चेस पर एक लेजेंडरी एक्सपेरिमेंट जरूर बना क्योंकि इसका जो फॉलो अप था, इसका नेक्स्ट वर्जन मेन का जो मार्स पे गया, मार्स मार्स ऑर्बिटर मिशन पे, मैंने रिसेंटली वीडियो बनाया था कैसे उसने ढूंढा कि मार्स जो अपना outer atmosphere atmospheric loss accelerate होता है डस्ट स्टॉर्म के टाइम, उसके बाद चेस टू आज भी उड़ता है chandrayaan 2 के ऊपर। तो इन माय ओपिनियन एक इंजीनियरिंग अचीवमेंट को रिकॉर्ड से लिंक्ड होना जरूरी नहीं है, बस यही था। ये video just like 99% of my video sponsored नहीं था, मैं रिलाई करता हूँ कुछ जनरस लोगों के डोनेशंस और मेंबरशिप्स के। तो अगर आप उनमें से हो तो JOIN BUTTON दबा सकते हो, या buy me a Coffee का लिंक है उसमें member option चूज करो, वो सस्ता पड़ता है। Thank you. Special thanks to Shikhar, Manoharan, Vutla Chaitanya, Kartikeya Deval, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, Hydrating, Krupal Patel, Chris Nair, Nishant Prajapati, Shaunak Perni, Nisarg Mankad, Vivek Singh, Sanjat Kawale, Krishna, Spark 164, Kumar Akhil, Ajit Kamat और दो एनोनिमस।